नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर, जहां हम बात करते हैं फैशन, ब्यूटी और लाइफस्टाइल की। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पिंक लिक्विड लिपस्टिक्स की। पिंक लिक्विड लिपस्टिक्स बहुत सारी हैं मार्केट में। मैंने सोचा कि क्यों ना ये वीडियो बनाई जाए और आपके साथ शेयर किया जाए top five pink liquid lipsticks. So without further ado let's get started. हाँ, इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं डेफिनेटली आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको मेरे वीडियोस देखना पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें, क्योंकि अधिकतर लोगों ने मेरे वीडियोस को तो देखा है पर सब्सक्राइब नहीं किया है। आपको सिर्फ सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना है, बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है, ताकि जब भी मैं नई वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड लेट्स गेट स्टार्टेड. सबसे पहला लिप प्रोडक्ट ये है, ये लैक्मे का लिक्विड लिप मूस लिपस्टिक है in the shade pink whale. इसे मैंने इंडिया से परचेज़ किया और ये साढ़े छः सौ रुपये का आता है। शेड वाइज बहुत अच्छा लैक्मे अप्रोप्रिएट शेड रेंज है, is what I would like to say. Let's talk about this shade in particular. ये पिंक वेल शेड है और इसे ख़रीदने का पर्पस मैं ऑलरेडी अपनी एक और वीडियो में बता चुकी हूँ। फेंटी ब्यूटी का एक वेलवेट लिपस्टिक है इन द शेड रीरी, उसका ड्यूप है कि नहीं ये पता लगाने के लिए मैंने इसे ख़रीदा था और ये उसका ड्यूप है। एंड ये शेड बहुत अच्छा है, it's a muted pink shade. जब मैंने इसे पहली बार अप्लाई किया था तब मुझे लगा ये मुझे वॉश आउट कर रहा है, पर जब ये सूखा तो ये बहुत अच्छा लग रहा था मेरे लिप्स पे। एंड मैं इसकी बहुत ही ज़्यादा बड़ी फ़ैन हो चुकी हूँ। मेरी हर दूसरी तीसरी लिप लिप रिकमेंडेशन वीडियो में जहाँ पॉसिबल है ये प्रोडक्ट आपको ज़रूर से दिखेगा। So don't get bored, this is one of the best lip shades that I have come across in recent times. Lakme का ये प्रोडक्ट मैंने बाई चांस ख़रीदा, जैसे कि मैं बता रही थी, मैं I was not planning to, पर जब मैंने इसे ख़रीदा और जब इसे अप्लाई किया मेरी ड्राई लिप्स पे ये बहुत अच्छा दिखता है और काफ़ी कंफर्टेबल फील होता है और that is the reason I have included it in this video. It's a pink nude lipstick for medium skin tone girls. अगर आपने इसे ट्राई नहीं किया तो डेफिनेटली करो, you will not be disappointed. अगर आपको पाउडर मैट फिनिश की लिपस्टिक पसंद है तो डोंट गो फॉर it. इसका वेलवेट मैट फिनिश है, कंफर्टेबल मूसी टेक्सचर है, सो डेफिनेटली ये ट्रांसफ़र होगा। I really wanted you to know that, क्योंकि कल आप इसे खरीदोगे एंड you will be disappointed कि ये वेलवेट मैट फिनिश का है ना कि पाउडर मैट फिनिश का। So it is very important for you to know the finishes of lipsticks that I am recommending today. अब हम बात कर लेते हैं इस प्यारे से पर्पल पिंक की। हर किसी को ऐसा शेड पसंद हो ज़रूरी नहीं है, पर आपको मैं बता दूं आपको ऐसे शेड्स से डरना नहीं चाहिए। पर्पल पिंक लिपस्टिक्स बहुत अच्छी लगती हैं, डीपर स्किन टोन्स पे भी, फेयर स्किन टोन्स पे भी और मीडियम स्किन टोन्स पे तो लाजवाब लगती है। मेरा बहुत सारा लिपस्टिक का कलेक्शन है और उसमें पर्पल पिंक शेड्स स्टेपल हैं डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स से। ये शेड है in the shade, this one is in the shade Artist by Maybelline. Maybelline का super stay matte ink liquid lipstick का एक रेंज है जो बहुत सालों पहले निकला था और उसके बाद उन्होंने शेड्स ऐड ऑन कर दिया था, तो उसमें से ये एक शेड है आर्टिस्ट, बहुत ही प्यारा शेड है। और फॉर्मूला की बात करूँ तो फॉर्मूला बहुत अच्छा है इसका, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग लिपस्टिक है।
काफ़ी लोगों को पसंद आती है, मुझे तो पसंद आती है। मैंने बहुत सारे लोगों को कंप्लेन करते हुए सुना है कि they don't like Maybelline's liquid lipstick formula, पर वो पर्सनल चॉइस है। I quite like it. ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग लिपस्टिक है, पाउडर मैट फिनिश देता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। मेरी ड्राई लिप्स है जबकि, और ये बहुत अच्छा लगता है। तकरीबन अब दस शेड्स अवेलेबल है मेरे कलेक्शन में इस super stay matte ink liquid lipstick के रेंज से। So that itself must be giving you some idea कि मुझे कितना पसंद है, क्योंकि फॉर्मुलेशन वाइज ये टॉप नॉच का फॉर्मुलेशन है, काफ़ी रीजनेबली प्राइस है इंडिया में, सेल पे लोगे तो सस्ता ही पड़ेगा। So go for that. And ये शेड मुझे बहुत फ्लैटरिंग लगता है अपने स्किन टोन पे। It's a beautiful purplish pink, और जब ये थोड़ा सा ड्राई डाउन होता है तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर दिखता है। सो गो फॉर it. और अगर आपको लिक्विड लिपस्टिक्स पसंद है तो ये बहुत अच्छा लिप शेड है for a pink lip. Let's move on and talk about this. Revlon ने अपना गेम चेंज कर लिया है। uh, बहुत ज़्यादा uh, अच्छे प्रोडक्ट्स रेवलॉन बनाता था, फिर बीच में रेवलॉन ऐसे ब्रांड डेड हो गया था और अब they have just bounced back और लिप प्रोडक्ट्स से ही वो ज़्यादा फेमस हुए। अभी लिप ग्लास करके उनका चल रहा है और वो बहुत ज़्यादा फेमस है। मेरे पास भी एक आध शेड्स है। Rum Raisin is another shade that has gone viral. I do have that shade. Even मैंने उसके लिए दस दिरहम एक्स्ट्रा दिए थे शिपिंग के लिए कि मुझे चाहिए, तो तकरीबन हज़ार रुपये का पड़ा था, जबकि उसका उतना प्राइस है नहीं। और उसके अलावा मैंने एक और शेड लिया है जो कि है एक्स्ट्रा स्पाइसी। मैंने आपको ऑलरेडी वो लिप शेड्स जो आपको ट्राई करने चाहिए इस साल उसमें बताया है। So go and watch those videos. Coming back to this, this is their satin ink lipstick और ये सैटिन फिनिश की लिपस्टिक है, डेफिनेटली ट्रांसफर होगी। And this one is in particular your majesty करके ये शेड है। ये मैंने बहुत सालों पहले ख़रीद लिया था uh, जब Revlon was selling their products, but it was not hyped enough on social media per se. पर जब मैंने इसे ख़रीदा था, you won't believe I quite like the formulation. Satin finish है, वन वन स्वाइप पिगमेंटेशन आपको मैं दिखाती हूँ। और मैं इसकी फ़ैन थी इसलिए मैंने एक और शेड लिया था। So that was a nude brown shade. I pick this shade and you saw that right कि ये कितना आराम से ग्लाइड हुआ। It's a satin finish lipstick और ये कुछ ऐसा दिखता है। It's a muted pink shade. It looks pretty bright on me. Yes, ये अगेन जब आप लगाओगे तो आपको लगेगा कि ये बहुत ज़्यादा ब्राइट है, पर ये थोड़ा सा टोन डाउन हो जाता है जैसे जैसे हल्का सा ड्राई होता है। और ये जो लैक्मे की लिपस्टिक है ये कम ट्रांसफ़र होती है, पर ये सैटिन, प्योर सैटिन फिनिश की लिपस्टिक है रेवलॉन की, तो ये ज़्यादा ट्रांसफ़र होती है। अगर आपको सैटिन फिनिश की लिपस्टिक्स पसंद है लिक्विड फॉर्म में, go for it, but be aware कि ये तो बहुत ही ज़्यादा क्रेजिली ट्रांसफ़र होगा। सो uh, ध्यान में रखो उस बात को।
लेकिन लिप शेड की बात करूँ, लिप शेड बहुत अच्छा है। फॉर्मुलेशन की बात करूँ, वन स्वाइप पिगमेंटेशन है और मेरे पिगमेंटेड लिप्स को बहुत अच्छे से कवरेज देता है। It feel so smooth and lovable and luxurious on my lips. I feel so good. मेरी काफ़ी ड्राई लिप्स रहती हैं तो उस हिसाब से ये मुझे इसीलिए लगता है बहुत ज़्यादा पसंद है। पहले मैं ऐसे फॉर्मूला जो होते थे उनकी फ़ैन नहीं थी क्योंकि मुझे ऐसा बिल्कुल पसंद नहीं कि इधर उधर बस लिपस्टिक ट्रांसफ़र हो रहा है। पर जैसे जैसे एज हो रही है मेरी, मेरे प्रेफरेंसेस भी चेंज हो रहे हैं। I am a huge fan of this formulation for sure and you must check this out. अगर ये शेड नहीं भी लेना है तो दूसरे शेड्स जाके चेकआउट करो। It is totally worth it. I think ये आठ नौ सौ रुपये का आता है इंडिया में नायका पे, अगर मैं गलत नहीं हूँ। Anyways I give you all the details in the description box, तो उसे चेक करना मत भूलना। Let's talk about this lip shade. ये कीरो का सैंडी रोज लिप शेड है and when I tell you this is the most popular lip shade I have come across on the internet, at least in the Indian market. I am not even kidding. ये हर दूसरी uh, बंदी सैंडी रोज का ड्यूप ढूंढ रही है because it's a quite costly lipstick. It smells good, काफ़ी डिफरेंट स्मेल है इसकी। और ये ना इस तरीके का दिखता है, पिंकी पीच शेड कह लो आप मीडियम स्किन टोन्स के लिए। And I love the shade, it's a beautiful shade, there is no doubt. बहुत प्यारा शेड है। और इसे मैं मैंने तो कभी कीरू का कोई भी प्रोडक्ट ट्राई नहीं किया था because ये इतना हाइप था, इतनी महँगी लिपस्टिक मैंने फिर भी खरीद ली। I must say shade का जो हाइप है वो तो डेफिनेटली बहुत अच्छा है। Formulation is comfortable enough for a liquid lipstick, खाओगे तो पूरा ब्रेक हो जाएगा, that's what I have to say. पर शेड की यहाँ बात हो रही है और एक दो घंटे टिक जाए आपके लिप्स पे, अगर आप ज़्यादा बात करते हो तो भी टिक जाए। So that's what it is like a regular liquid lipstick. Shade जो है ये कुछ ऐसा दिखता है एंड मीडियम स्किन टोन पे ऐसे शेड्स बहुत प्यारे लगते हैं। डे इन डे आउट आप ऐसे शेड्स यूज़ कर सकते हैं। और हर कोई मेरी तरह नहीं होता कि लिक्विड लिपस्टिक से थोड़ा सा दूर ही रहे। किसी किसी को पाउडर मैट लिक्विड लिपस्टिक की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि वो उनको टचअप करना पसंद नहीं है। So this this might be for you. And last but certainly not the least, ये एक ऐसा लाइट वेट फॉर्मुलेशन है मेरे कलेक्शन में जिसे मैं डिफरेंट डिफरेंट शेड्स में खरीद चुकी हूँ। टोटली फोर शेड्स हैं। मैंने ये बात आपको पहले भी अपनी एक रिकमेंडेशन वीडियो में बताई थी। ये by the way NYX cosmetics का X X L lip lingerie है in the shade pushed up और ये एक मूवी पिंक है। ये बहुत ही प्यारा शेड है। It's it's such a beautiful shade. कभी कभी आपको ऐसा लगेगा कि ये इतना ब्राइट लग रहा है but it looks so good. Muted pink ही है ये भी, आप देख सकते हैं। मैंने पांच different pink lip shades include किए हैं और ये सबसे ब्राइट पिंक लग रहा है आज की वीडियो में। बट कभी कभी ऐसे शेड्स भी वेयर करने चाहिए, why to run away. I quite like this shade. और मैंने जब इसे पहली बार अप्लाई किया था I was expecting it to be this kind of mauvey, but ये निकला थोड़ा ब्राइट पिंक। फॉर श्योर आपको ट्यूब में भी ऐसा दिख रहा होगा, पर ये थोड़ा सा ब्राइट पिंक है। मूवी की तरफ झुकाव है पर ये मूवी नहीं है किसी भी तरीके से। It looks good on my skin tone. और जो भी स्वॉचेस मैंने आज की वीडियो में इंक्लूड किए हैं क्लिप में वो सारे बिना मेकअप के हैं। I usually do that for your ईज़ ऑफ़ रेफरेंस और आपकी भी हेल्प हो जाएगी। हर कोई makeup full face of makeup करके बाहर नहीं जाना चाहता या उनको पसंद नहीं है तो अगर आप घर पे भी रहती हैं तो ऐसे लिप शेड्स मुझे लगता है आपको पसंद आ सकते हैं, जो बिना बिना मेकअप या मिनिमल मेकअप के साथ भी आपको वॉश आउट ना करें। So this was the last lipstick recommendation for this video तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ऐसी वीडियोस देखना पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें और मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.